बात करें छत्तीसगढ़ की तो देश भर के जैन समाज के लिए 18 फरवरी का दिन सबसे कठिन है। समाज के भगवान महावीर कहे जाने वाले संत आचार्य विद्यासागर महाराज ने समाधि लेते हुए तीन दिन के उपवास के बाद अपना देह त्याग दिया। शनिवार की देर रात करीब दो बजकर पैंतालीस मिनट पर उन्होंने अपना देह त्याग दिया। रविवार को दोपहर एक बजे उनकी अंतिम संस्कार विधि पूरी की जाएगी। आचार्य के शरीर त्यागने का पता चलते ही दर्शन के लिए लोगों का तांता लग गया है। आचार्य ज्ञान सागर के शिष्य आचार्य विद्यासागर ने सतहत्तर साल की उम्र में छत्तीसगढ़ के डोंगरगढ़ स्थित चंद्रगिरी तीर्थ में तीन दिनों के उपवास के बाद अपना शरीर त्याग दिया है। आपको बता दें, आचार्य जी ने भी समाधि से तीन दिन पहले अपना आचार्य पद का त्याग करते हुए अगला आचार्य नियुक्त कर दिया था। उन्होंने आचार्य पद उनके पहले मुनि शिष्य निर्यापक श्रमण मुनि समय सागर को सौंप दिया गया है। आचार्य ज्ञान सागर की समाधि लेने से पहले मुनि विद्यासागर को आचार्य पद सौंप दिया गया था। ऐसे में 26 साल की उम्र में ही विद्यासागर आचार्य हो गए थे। वर्तमान के महावीर से पिछले 5 नवंबर को देश के प्रधानमंत्री मोदी डोंगरगढ़ पहुंचकर आशीर्वाद लिया था। इस इस खास पल को अपने सोशल मीडिया पर शेयर करते हुए प्रधानमंत्री ने लिखा था कि आचार्य श्री की 108 विद्यासागर जी का आशीर्वाद पाकर धन्य महसूस कर रहा हूँ। आचार्य श्री के जन्मस्थल सदलगा की मस्जिद के बाहर मुस्लिम समाज ने भी श्रद्धांजलि अर्पित की। जैन संत विद्यासागर महाराज का जैन जन्म देश की आज़ादी के पहले कर्नाटक के बेलगांव के सदलगा गांव में 10 अक्टूबर 1946 को शरद पूर्णिमा के दिन हुआ था। उनके तीन भाई और दो बहनें हैं। तीन भाई में से दो जैन मुनि तो तीसरे भाई धर्म के काम में लगे हैं। उनकी बहनों ने भी ब्रह्मचार्य लिया है। आचार्य विद्यासागर महाराज ने अभी तक 500 से ज्यादा मुनि को दीक्षा दे चुके हैं। छत्तीसगढ़ के डोंगरगढ़ स्थित चंद्रगिरी तीर्थ में रहते हुए आचार्य विद्यासागर ने अपनी देह का त्याग किया।